भगुवत गीता इस धर्ती की सबसे कीमती ग्यान का श्रोथ है इस ग्यान की असल में कोई कीमत नहीं है इस ग्यान में इतनी ताकत है कि ये आपको बदल कर रख देगी और इसे इतना important सिर्फ ऐसे ही नहीं माना गया इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजा भी है वीडियो को लाश तक देखना क्योंकि गीता की बातें अगर कोई भी इंसान जान ले तो उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता गीता ग्यान प्रतिभा और बुद्धिमता से भरा हुआ है मतलब आज आपको खजाने की चावी मिलने वाली है नंबर सेवन अपने काम को करते रहो बिना क किसी फल की चिंता किए ये एक बहुत पॉपुलर कोट है कर्म किये जा फल की चिंता न कर आप चाहे कुछ भी करो उस काम को ग्रीड यानि लालच इगो यानि अहंकार से मत करो बलकि महबत दया समर्पन से करो मतलब कोई भी काम कर रहे हो उसे मन से करो पूरा ध्यान उसमें लगा दो बहुत लोगों ने मुझसे पूछा है कि यार ये कैसे हो सकता है मतलब अगर कोई काम आप कर रहे हो वो तो फल को देख करी न कर रहे हो मतलब के मन में एक सोच है कि आप इस काम को करोगे तो आपको वो मिलेगा तभी ना आप कर रहे हो, तभी ना आपके अंदर motivation आ रही है, तो अगर फल की चिंता ना करें, तो काम कैसे करेंगे, देखो भाई, बात यहाँ पर काम को focus के साथ करने की है, तो simple बात यह है कि कोई भी काम आप तभी पूरे power के साथ कर सकते हो, जब आपके दिमाग में उस का काम के फल की ही क्यों ना हो, आपको उसे नजर अंदास कर देना चाहिए, क्योंकि फल के बारे में सोचोगे, तो आप उस काम में अपना 100% focus नहीं दे पाओगे, इसलिए present moment, यानि वरतमान काल में रहकर, उस काम में ध्यान दो, और उसके फल के बारे में भूल जाब, अपन भी काम को peacefully कर पाओगे, नमबर 6, पाचों इंद्रियों के जरिये, गलत तरीके से पाया हुआ सुक, शुरू में बहुत मीठा लगेगा, लेकिन बाद में वो आपको जहर की तरह खत्म कर देगा, इसका मतलब यह है, गलत तरीके से मिली हुई सुक का लालच, आपको बहुत नीचे गिरा देगा, नशा करना या ऐसी कोई भी चीज, जो गलत है, वो आपको थोड़ी देर के लिए सुक दे सकता है, पर लंबे समय की बात करें, तो वो आपको नीचे गिरा देगा, इसलिए जिन्दगी में कोई ऐसा काम, जो आपको पता है कि गलत है, उसे कभी मत करो इसके बदले कुछ ऐसा काम करना चाहिए जिससे आपको परंद सुख मिले जो आपके दिमाग के अंदर की केमिकल लोचे से उत्पन नहीं होती है बलकि वो इस दुनिया के परे की चीज है और ऐसा आनंद आपको कैसे मिल सकता है ऐसा सुख आपको मिलता है किसी से प्यार करके लोगों की मदद करके माता पिता की सेवा करके गरीबों की मदद करके नमब फाइव जिन्दगी में सफलता का सबसे बड़ा राज है बैलेंस्ट लाइफ यानि संतुलित जीवन जिन्दगी का कोई भी काम सोना खाना या जिन्दगी की कोई भी चीज हो हर चीज को बैलेंस्ट मोड में करो यानि ना कम और नहीं ज्यादा ना आपको ज्यादा सोना चाहिए और नहीं कम ना आपको ज्यादा खाना चाहिए और नहीं पूरा कम आपको हर चीज को balance में रखना चाहिए perfectly balanced अपने उंगली पर कभी किसी चीज को रख के देखना ये आप हो अगर थोड़ा सा भी इधर या उधर जुके तो गिरना पक्का है पर अगर बीच में रहे तो हमेशा टिके रहोगे ये common सी बात है पर तब भी ये बहुत जरूरी सीख है अगर आप अपने दिमाग को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो तब आप उसके गुलाम बन जाते हो ये कोट आपकी जिंदगी बदल सकती है आपके जिंदगी में एक नएक ऐसी चीज जरूर होगी चाहे वो किसी भी तरह का नसा हो या कोई बुरी आदत जिसे आप छोड़ना चाहते होंगे पर छोड़ नहीं पा रहे हो तो ये कोट उसी तरफ इशारा करता है आपको अपने दिमाग को कंट्रोल करना सीखना चाहिए अगर नहीं कंट्रोल करोगे तो आपका दिमाग आपको कंट्रोल करेगा इसलिए जब भी कुछ करने की सोचते हो तो उसके उपर विचार कर लेना चाहिए कि ये काम सही है की नहीं आपको हमेशा अपने दिमाग की नहीं सुनना चाहिए ये एक बड़ा डिबेट है कि आपको अपने दिल की बात सुननी चाहिए या दिमाग की तो इसका उत्तर है बैलेंस आजकल आप जो भी तै करते हो वो 80% दिमाग सही करते हो दिमाग की लालच में आके तो आपको दोनों को यानि दिमाग और दिल दोनों को आधा आधा प्रियोरिटी देना चाहिए ताकि आपका दिमाग आप पर हाभी ना हो इसका एक उधारन देता हूँ माल लो आप एक बहुत ही इंपोर्डेंट एक्जाम दे रहे हो सामने ही एक टीचर है और वो इधर से उधर हॉल में निगरानी रख रहा है ताकि बच्चे चीटिंग न करे और उपर एक कैमरा भी लगा हुआ है तो एक्जाम में आपको एक क्वेशन का उत्तर नहीं आ रहा और आपने बाकी सभी का एंसर दे दिया बड़े एक क्वेशन का एंसर आपको याद नहीं आ रहा बस उसका एंसर लिग दोगे तो आपके 90% पक्के हैं और आप पूरी तरह से श्योर हो फिर आपके लालची दिमाग ने कहा कि बेटा चीटिंग कर ले बस एक क्वेशन की तो बात है फिर तेरे 90% पक्के उस समय आपको ये पता नहीं है कि उस कैमरे से कोई देख भी रहा है कि नहीं क्योंकि आपको तो पता ही होगा कोई देखता ही नहीं वो तो बैट के वहाँ चाय पीते हैं और उतने स्टूडेंट्स में से आपको ये कैच कर ले इसका चांस बहुत कम है और ये बात आपको पता है तो इस परिस्तिती में आपके पास दो ही आप्शन्स है नमबर वन उस क्वेशन को छोड़ दो पर आप उस गोल्डें 90% को नहीं चुपाओगे 80s में ही रहोगे नमबर टू रिस्क ले लो और अगर सफल रहे तो 90% आपके तो देखा जाए तो अगर आप दिल और दिमाग दोनों से काम लोगे तो आप नमबर वन को ही चुनोगे क्योंकि दिल कहेगा कि 90% छोड़ अगर फस गये तो एक्जाम ही कैंसल कर देंगे ये लोग ये डर आपके दिल में पैदा हुआ जिसके चलते आपने नमबर वन को चुना पर अगर आप ऐसे टाइप के इंसान हो जो हर काम 80% दिमाग से ही करता है तो आप नमबर टू को चुनोगे दिमाग सिर्फ लालच वाली चीजों को ही दिखाता है तो आप्शन वन ही बेटर है क्योंकि अगर आप फंस गयें तो आपके इतने सालों की मेहनत बरबाद हो जाएगी इसलिए दिल और दिमाग का आधा-धा इस्तमाल करना चाहिए क्योंकि कुछ तैय करते समय अगर दिमाग से ज़्यादा सोचा और दिल को नजर अंदास किया तो ये आपको बहुत नीचे ला सकता है थोड़ा-थोड़ा करके धैरे के साथ और प्रैक्टिस के साथ आप अपने दिमाग को कंट्रोल कर पाओगे इस दुनिया में वो कभी खुश नहीं हो सकता जो हर चीज पर शक करता है और नकरात्मक सोंचता है इस दुनिया को आप जैसे देखते हो ये आपको वैसे ही दिखता है हर कोई का दिमाग एक चश्मे की तरह होता है जिसे लगा कर वो इस दुनिया को देखता है सेम एक ही घटना किसी एक इनसान के लिए अच्छी होगी और दूसरे के लिए ट्रजेडी टीवी में आपने ऐसे बहुत सारे रियालिटी सोस देखे होंगे इसको देखकर आपको ऐसा लगता होगा कि लोग ये कैसे देखते हैं मुझे समझी नहीं आता पर फिर भी लोग देखते हैं तो इस मामले में ये शो आपके लिए खराब है नॉंसेंस है पर उन लाखो लोगों के लिए ये फेवरेट है आप अभी सोचो कि आपका फेवरेट शो कौन सा है ये आपकी फेवरेट मुवी कौन सी है तो आपकी फेवरेट मुवी देखते समय आपको जितना मजा आया था उतना मजा उन लोगों को यه Fallout 2 शो देखने में आता है जो आपके लिए फालतु है पर उन लोगों के लिए मस्त तो यह दुनिया आपके नजर्ये से बनती है अगर आप ब्लू चस्मा पहन कर इस दुनिया को देखोगे तो ये आपको blue ही दिखेगी और अगर red चिसमे को पहनोगे तो जाहिर है red दिखेगी आज कल आप तो ये सुनते ही होंगे कि ये दुनिया बरबाद हो गई है दुनिया में नगरात्मकता फैल गई है दुनिया का अंद नस्दीक है पर क्या आपने कभी सोचा है कितनी खराब कंडिसन में भी आज भी ऐसे लोग हैं जो बहुत खुश रहते हैं वो इसलिए क्योंकि दुनिया को वो अलग नजर से देखते हैं दुनिया को देखने का नजरिया आपको बदलना होगा क्योंकि दुनिया जैसी है वैसे ही रहने वाली है, दुनिया नहीं बदलने वाली है, पर आप अपने नजरिये को जरूर बदल सकते हो, इसलिए अगर खुश रहना है, तो अपने नजरिये को बदलो, और हर चीज को एक सकरात्मक चसमे से देखो, और नकरात्मकता को लात मार के भगाओ, जिसने आपकी खुशियां स्चीन ली इन नबर टू इस दुनिया में जो घमन्ड करता है वो कभी भी खुश नहीं रह पाता जो भी कुछ आप के पास है वो आप कभी भी को सकते हो कोई भी चीज आपके पास हमेशा के लिए नहीं होथी और अगर आपके पास कुछ नहीं तो इसका मतलब यह नहीं कि जिन्दगी भर आप कुछ नहीं हासिल कर सकोगे क्योंकि वक्त हमेशा बदलता है इस दुनिया में कोई भी चीज पर्मानेंट नहीं होती इसलिए घमंड को त्याग दिना चाहिए घमंड त्यागोगे तो आप ऑटोमेटिकली अपने जिन्दगी में उपर उठोगे इसलिए किसी को भी अपने से नीचा नहीं मानना चाहिए हर किसी को समान रूप से देखना चाहिए जब वो इनसान उस काम को करता है जो उसे पसंद है और इसे ही आप modern भाषा में passion कहते हो अगर आप उस काम को करोगे जिस काम के लिए आप बने ही नहीं हो तो आप कभी खुश नहीं रहोगे और नहीं उस चीज में माहिर बन पाओगे आपको लएगा कि यार क्या कर रहा हूं मैं आप एक robot जैसा feel करोगे इसलिए जिन्दगी में उसी career को चुनो जिसमें आपको interest हो जिसे आपको करने में मज़ा आता है लोग जो कह रहा है कहने दो आप बस अपने passion को follow करो वीडियो कैसा लगा नीचे comment करना मत भूलना like और share ज़रूर करना और इस channel पे नए हो तो subscribe ज़रूर करना